हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस वक्त CricPlex में। जी हाँ, मैं हूं संजय बबलू और हाजिर हूं एक बहुत ही शानदार मैच लेकर T20 World Cup का मैच नंबर 15। जी हाँ, ये ग्रुप डी का एक बहुत ही बेहतरीन मैच है। तो ये मैच है Sri Lanka वर्सेस Bangladesh का, जो कि अगर आप देखें तो ये यूएसए के Dallas के मैदान पे खेला जाएगा। कल सुबह ठीक भारतीय समय के अनुसार 6 बजे इस मैच के लाइव प्रेडिक्शन के साथ हम जरूर हाजिर होंगे, लेकिन उसके पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इस मैच में क्या कुछ हो सकता है और दोनों टीमों के खिलाड़ियों का कितना अच्छा प्रदर्शन रह सकता है, उस विषय में हम जरूर चर्चा करेंगे। और सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे इस मैच को लेकर अब तक जो, जो चीज़ें रही हैं उसमें Sri Lanka और Bangladesh के क्या प्रमुख चीज़ें रही हैं। हालांकि मैं बात करना चाहूँगा, Sri Lanka ने इस T20 World Cup ने अपना एक मुकाबला अभी तक खेला है और उस मुकाबले में उनको पराजय का सामना करना पड़ा है। जी हाँ, वो match against the South Africa था। साउथ अफ्रीका के खिलाफ वो अगर आप देखें तो नसाउ का वो मैदान जहां पे केवल और केवल उन्होंने 77 रन बनाए। टी ट्वेंटी का मुकाबला हो और Sri Lanka केवल 77 पे ऑल आउट हो जाए तो मैं समझता हूं इससे बड़ी बात नहीं हो सकती। लेकिन साउथ अफ्रीका ने भी जो वो चेस करते हुए 17वें ओवर में उस टारगेट को जो चेस किया, ऐसा लगा था कि शायद उनको भी परेशानी हुई थी। हालांकि मैच के बाद दोनों कप्तान ने यह जरूर बताया कि विकेट खेलने के लिए अच्छी नहीं थी, असमान उछाल वाली ये विकेट जिस पे बल्लेबाजों को बहुत ज़्यादा परेशानी हुई है। खैर, उसकी हम बात को छोड़ दिया जाए तो ये जो मैदान है ये थोड़ा सा दूसरा मैदान है, यूएसए का ही एक मैदान है, Dallas का मैदान है। इस पे पहला जो मुकाबला खेला गया था उसमें हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला था। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसके बाद ऐसा लगा है कि ये थोड़ा सा बैटिंग विकेट है और इस ग्राउंड पर अब तक बहुत ज़्यादा मैच नहीं हुए हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि जो पिच को देखते हुए जो पिच कंडीशन है maybe is better for the batting और ये एक अच्छी बैटिंग लाइनअप के लिए जानी जा सकती है। आइए बात करें जो की प्लेयर हो सकते हैं, की फैक्टर हो सकते हैं इस मैच को लेकर। Sri Lanka के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो कप्तान वानिंदु हसरंगा, पहले मैच में भी उन्होंने कमाल की बॉलिंग की थी। देखें एज ए स्पिनर अगर आप देखें तो वो जिस तरह की उनकी बॉलिंग थी, 2 विकेट निकाला था। हालांकि श्रीलंकाई पेस अटैक उतना बेहतर नहीं था उस मैच में अगेंस्ट द साउथ अफ्रीका, जिन्होंने अपना पहला मुकाबला खेला था। जबकि उस मैच के दौरान साउथ अफ्रीका के सारे तेज गेंदबाजों ने कमाल की बॉलिंग करते हुए विकेट निकाले थे बाउंसी विकेट पर। और, और वहीं पे मैं कहना चाहूँगा कि हालांकि उनके पास एंजेलो मैथ्यूज जैसे एक सीनियर खिलाड़ी हैं जिन्होंने कई World Cup खेले हैं, तो एक्सपीरियंस जो है इस मैच में जरूर झलकेगा। वहीं कुशल मेंडिस की बैटिंग का अभी भी वो परफॉर्मेंस आना बाकी है जिसके लिए वो जाने जाते हैं। और समरवीरा, क्या उनको मौका मिलेगा? मुझे तो लगता है कि शायद उनको मौका मिलना चाहिए। निशांका एक ऐसे प्लेयर हो सकते हैं Sri Lanka के जो कभी भी इस मैच को अपनी बैटिंग परफॉर्मेंस से कहीं ना कहीं वो अपनी गिरफ्त में ले सकते हैं। और वही बात करें दूसरी तरफ Bangladesh पहली बार इस मुकाबले में टी ट्वेंटी में खेलने के लिए उतरेंगे और इस मैच को वो आसानी के साथ नहीं लेंगे, क्योंकि अगेंस्ट द टीम जो है वो Sri Lanka है। और अभी दो महीने पहले जो सीरीज हुई थी उसमें दोनों के बीच में वो दोनों मैच Sri Lanka ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से जीता था। लेकिन Bangladesh के पास सांतू जैसे कैप्टन है, और वही महमूदुल्लाह है और लिट्टन दास हैं, और साथ ही साथ एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, एक नया चेहरा तंजीद बात करें वो एक बहुत ही अच्छे बल्लेबाज बन के उभरे हैं। और मैं ये मानता हूं कि इस मैच में एक जो बड़ा नाम आएगा वो आएगा शाकिबुल हसन का। एज ए ऑलराउंडर आप देखें तो उनसे ज़्यादा शायद इस समय Bangladesh में कोई भी खिलाड़ी नज़र नहीं आता है। और वही पेस अटैक की बात करें तो one of the best I think एक बहुत ही अच्छे गेंदबाज वो नज़र आते हैं मुस्तफिजुर रहमान। जी हाँ, आईपीएल में कौन भुला सकता है उनके वो पहले दो मैच में जो बॉलिंग की थी चेन्नई के साथ में उनका बहुत ही अच्छा सफर रहा। महेंद्र सिंह धोनी ने उनको बोला कि भाई आप आके आगे बॉलिंग करो और कमाल का उन्होंने स्पेल डाला। तो मैं समझता हूं कि दोनों टीमें बैलेंस की हैं, एक अच्छा मैच देखने को मिलेगा और Bangladesh चाहेगी इस मैच में जीत के साथ दो अंक अर्जित करे और पहला मैच अपने नाम करे। लेकिन Sri Lanka भी कमबैक करना चाहेगा, क्योंकि ग्रुप में जो मैचेस आपको लीग स्तर पे खेलने हैं वो केवल चार, पहला मैच हार चुके हैं, यह मैच जीतना बहुत ही जरूरी है। CricPlex पर लगातार इस मैच के हम विश्लेषण जरूर करेंगे, लेकिन Match Preview में बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।